Hello friends, welcome back to our channel subscribe for stocks. तो हम आज आ गए हैं फिर से एक और बेहतरीन वीडियो के साथ, जहां पर हम बात करेंगे पांच ऐसे स्टॉक्स के बारे में जिनमें मुझे दिखता है ब्रेकआउट और आज के इस तरह के मार्केट में भी अभी भी काफ़ी रेजिलियंस शो करते हुए अपने ऑल टाइम हाई पर दिख रहे हैं या फिर अपने हायर हाइज हायर लोज को मेंटेन कर रहे हैं। तो इसी तरह के चार्ट पैटर्न्स को हम आज भी रीड करेंगे और देखेंगे कि कहाँ पर अपॉर्चुनिटीज़ अभी भी दिखती हैं इस तरह के मार्केट में। Before we start this video I would request all of you to subscribe my channel because आप वीडियोस देखते हैं, ज़रूर देखते हैं, बट चैनल सब्सक्राइब करना भूल जाते हैं। और चैनल सब्सक्राइब करते टाइम बेल आइकन दबाना बिल्कुल मत भूलिएगा, सो that जब भी मैं कोई वीडियो डालूँ आपको नोटिफिकेशन ज़रूर आ जाए। uh, आज की जो पहल वीडियो स्टार्ट uh, करेंगे हम, आज का जो पहला स्टॉक है वो है Usha Martin का। Usha Martin क्यों पसंद आ रहा है आप सभी को दिख रहा होगा, चार्ट में बड़ा ज़बरदस्त एक ब्रेकआउट आया था 160 के ऊपर। ये जो एक 160 के ऊपर ब्रेकआउट था, मैं आपको दिखाता हूँ, ये आ, आ, ये वाला जो ब्रेकआउट था 160 के ऊपर, यहाँ पर ही ये ब्रेकआउट इसमें दिखाई दिया था और ये 160 के ऊपर ब्रेकआउट दिखाई दिया था और इसके ऊपर चलना शुरू हुआ और उसके बाद देखिए किस तरह से ज़बरदस्त चाल आई है। अभी आज भी एक और छोटा ब्रेकआउट आया है। अगर आप छोटे आ, से ये जो राउंडिंग बॉटम की बात करते हैं तो इसमें भी आपको दिखेगा एक ये छोटा सा ब्रेकआउट है, ऑलमोस्ट कितने पे, ये है 193 के ऊपर। तो ये 193 के ऊपर जो ब्रेकआउट आया है वो भी एक अच्छा खासा ब्रेकआउट देखने को मिला है चार्ट पर, और इसी वजह से आप देख सकते हैं कि यहाँ पर भी एक अपॉर्चुनिटी देखने को मिल सकती है। तो ये 192 193 के ऊपर जो आज ब्रेकआउट आया है ये एक राउंडिंग बॉटम, छोटा सा राउंडिंग बॉटम है और इसके ऊपर ब्रेकआउट दे दिया है। इससे पहले 160 के ऊपर ब्रेकआउट दिया था और अगर आप देखेंगे तो इस पर वॉल्यूम का बहुत अच्छा एक्यूमुलेशन हो रहा है और काफ़ी अच्छी वॉल्यूम्स हो रहे हैं Usha Martin में। आप सभी को पता है कि जो ओवरऑल मेटल इंडस्ट्री है उसमें बहुत ज़बरदस्त अट्रैक्शन है और Usha Martin कोई बात करता नहीं है वैसे, बट अदरवाइज़ अगर आप चार्ट देखेंगे तो चार्ट बहुत बेहतरीन है। अभी करना क्या चाहिए, स्टॉप लॉस अगर आप थोड़ा सा लॉन्ग टर्म देखना चाहते हैं अपना व्यू तो आप ज़रूर अपना स्टॉप लॉस लगा के रख सकते हैं 160 के ऊपर। और अदरवाइज़ अगर आप बहुत शॉर्ट टर्म स्विंग ट्रेडर या फिर स्कैल्पर हैं तो 190 का एक स्टॉप लॉस लगा लीजिए, तो ये आपका स्टॉप लॉस हो जाता है। अभी जा कहाँ तक सकता है, आपको अगर लॉन्ग टर्म आप रख सकते हैं इस पर्टिकुलर स्टॉक को तो ऑलमोस्ट ये आपको दिख सकता है 280 तक भी। तो टारगेट क्या दिखते हैं, टारगेट इसके 280 तक के भी देख सकते हैं अगर आप लॉन्ग टर्म का नज़रिया रखते हैं। बहुत शॉर्ट टर्म का नज़रिया है तो ऑलमोस्ट 210 215 का आपको टारगेट मिल सकता है, जो कि बहुत ही नियर टर्म में मिल सकता है। तो अगर आप हैवी क्वांटिटी के साथ स्कैल्पिंग करना चाहते हैं तो वो भी देख सकते हैं। और आप एक चीज़ ध्यान रखिएगा, जिसमें आरएसआई का नंबर है वो आरएसआई का नंबर है 74 75, तो it can get into this overbought situation any time soon, तो थोड़ा ध्यान रखने वाली बात है और इसी वजह से थोड़ा सा संयम के साथ इसमें आप एक पोजीशन बना सकते हैं। मेरे ख्याल से 160 का जो स्टॉप लॉस है वो बहुत अच्छा स्टॉप लॉस है, जितना इसके नज़दीक मिले, या फिर 177 का एक और लेवल है जो आप ध्यान में रख सकते हैं, वो है 20 डे एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज। तो एक सौ सतहत्तर रुपये तक भी गिर जाए तो भी आप इसमें पोजीशन बनाने के बारे में सोच सकते हैं। तो ये कुछ लेवल्स हैं जो बिल्कुल ध्यान रखिएगा चार्ट्स पर, जो बहुत ही इंपॉर्टेंट लेवल्स हैं और वहाँ पर अगर कोई ब्रेकडाउन या आ जाता है तो बिल्कुल निकल जाने की सलाह है। छोटा सा स्टॉप लॉस के साथ ट्रिगर अगर हो जाए, स्टॉप लॉस ट्रिगर होते ही बिल्कुल इस मार्केट में रुकना नहीं है, अदरवाइज आप उसमें लॉन्ग टर्म पोजीशन बनाने के आ, के लिए फंस सकते हैं। तो ये आज का पहला Stock हो जाता है Usha Martin. इसमें मेरी कोई पर्सनल होल्डिंग नहीं है, तो ये एक डिस्क्लेमर भी हो जाता है आप सभी के लिए। Now let's talk about the second stock of the day. ये जो सेकंड Stock है Maithan Alloys, ये भी एक मेटल इंडस्ट्री का Stock है और बहुत ही ज़बरदस्त इसमें एक गोल्डन क्रॉसओवर हुआ है रिसेंटली। तो ये आप देखेंगे तो यहाँ पर ही गोल्डन क्रॉसओवर देखने को मिला है और इसमें एक ब्रेकआउट आया है। किस लेवल पर? ब्रेकआउट का लेवल है कुछ 1095। ये जो है 1095, इसके ऊपर इसने ब्रेकआउट दिया है और आज इसके ऊपर क्लोजिंग दे दी है। तो बहुत ही अच्छा ये ब्रेकआउट है। एक इसको कप एंड हैंडल पैटर्न भी बोल सकते हैं। ये देखिए इसका कप और ये इसका हैंडल और इसके ऊपर ब्रेकआउट 1095 के ऊपर इसका जो ब्रेकआउट है बहुत ही अच्छा ब्रेकआउट है। अब इसमें नेक्स्ट पड़ाव क्या दिखता है? इसमें नेक्स्ट पड़ाव जो है वो काफ़ी अच्छा इसमें देखने को मिल सकता है। जो पहला इमीडिएट रेजिस्टेंस, छोटा सा रेजिस्टेंस है वो है बारह सौ रुपये का। स्टॉप लॉस क्या हो जाता है आपका? स्टॉप लॉस हो जाता है 1095। टारगेट क्या हो जाता है इसमें? टारगेट हो जाता है बारह सौ रुपये। तो रिस्क रिवॉर्ड आप देखेंगे तो बहुत ही ज़बरदस्त रिस्क रिवॉर्ड है, दस रुपये खोने को और ऑलमोस्ट अगर आप देखेंगे तो नब्बे रुपये मिलने को है। तो बहुत ही ज़बरदस्त रिस्क रिवॉर्ड है, डेली का चार्ट है और आप देख सकते हैं ये जो गोल्डन क्रॉसओवर है ये भी एक मुझे कॉन्फिडेंस देता है और बहुत ही बढ़िया मुझे लगता है चार्ट्स पर। इसमें मेरी कोई पर्सनल होल्डिंग नहीं है तो ये एक डिस्क्लेमर भी हो जाता है। और अगर आप आरएसआई का नंबर देखेंगे तो वो भी 65 है, तो बहुत ही अच्छा पैरा, हर पैरामीटर पर मुझे बहुत अच्छा लगता है। आज भी इसमें वॉल्यूम बड़े ज़बरदस्त हुए हैं, तो वॉल्यूम एक ब्रेकआउट भी आया है और प्राइस एक्शन भी हुआ है, दोनों ही चीज़ें इसमें देखने को मिली है इस चार्ट पर। तो Maithan Alloys भी बहुत अच्छा लगता है, एक ज़बरदस्त कंपनी है। आप इसके फंडामेंटल भी चेक करेंगे तो फंडामेंटल भी बहुत अच्छे हैं इस पर्टिकुलर कंपनी के। तो Maithan Alloys आज का सेकंड Stock हो जाता है। Now let's talk about the third stock of the day. Third stock जो है आप देख सकते हैं ऑलमोस्ट आज ज़बरदस्त ब्रेकआउट आया है। इनफैक्ट कल ही ये ब्रेकआउट आ गया था। अगर आप देखेंगे तो तीन सौ पच्चीस रुपये के ऊपर, तीन सौ पच्चीस के ऊपर ब्रेकआउट जो आया वो बहुत अच्छा ब्रेकआउट है। वो ऑलमोस्ट चार सौ रुपये, सवा चार सौ रुपये तक का आपको इसमें नेक्स्ट पड़ाव देखने को मिल सकता है। तो इसमें क्या करें, इसमें जो है आप स्टॉप लॉस अगर लगाएंगे तो थोड़ा दूर स्टॉप लॉस है जो है तीन सौ सत्ताईस रुपये का। स्टॉप लॉस क्या हो जाता है 327 का। और टारगेट क्या हो जाता है, टारगेट अगर आप देखेंगे तो टारगेट हो जाता है चार सौ बीस रुपये का। तो चार सौ बीस रुपये का टारगेट इसमें एकदम मुमकिन है। और अगर आप देखेंगे तो आरएसआई जो है इसका आरएसआई भी 77 है, तो ओवर बॉट सिचुएशन में जाने के करीब है। तो थोड़ा सा रिट्रेस अगर हो जाए तीन सौ सत्ताईस, तीन सौ तीस के आसपास ये मिल जाए आपको किसी भी बुरे दिन, तो वहाँ पर आप एक्यूमुलेट कीजिए और स्ट्रिक्ट स्टॉप लॉस रखिए तीन सौ सत्ताईस का, और टारगेट आपके सामने है ही। और इसके अलावा अगर आप एम ए सी डी पे देखते हैं तो एम ए सी डी पे भी काफ़ी अच्छे क्रॉसओवर्स चल ही रहे हैं। तो ये बहुत अच्छा चार्ट है, अच्छी कंपनी है अतुल, अतुल ऑटो। 420 का टारगेट बहुत ही बढ़िया लगता है मुझे देखने आने वाले टाइम में। तो ये इसमें भी मेरी कोई पर्सनल होल्डिंग नहीं है। और अगर आप इसमें वॉल्यूम देखेंगे तो वॉल्यूम दो दिन से बड़े ज़बरदस्त हो रहे हैं, तो बहुत ही अच्छी खरीदारी चल रही है अतुल ऑटो में भी। तो ये आज का तीसरा Stock है। Now let's talk about the fourth stock of the day. ये जो फोर्थ Stock है मोल्टेक टेक्नोलॉजीज़, ये कंपनी बड़ी ज़बरदस्त ट्रैक्शन दिखा रही है। और मैंने ये पुराना डाला हुआ है एक सौ सात रुपये पर, शायद ये ब्रेकआउट दिया था उस टाइम का, मैंने ये लगा के रखा हुआ है कि दो, दो एक सौ सात रुपये पर काफ़ी अच्छा ब्रेकआउट हुआ है। और वहीं पर ये सपोर्ट लेके फिर से अगर आप देखेंगे तो ये ऊपर गया भी और फिर नीचे आया, तो एक सौ सात रुपये के आसपास ही सपोर्ट लेके फिर ऊपर चलना शुरू हो गया है। तो बहुत बढ़िया इसमें सपोर्ट था एक सौ सात के आसपास, और आई थिंक वहीं पर मैंने सुझाया भी होगा, आई डोंट रिमेंबर, अगर आपको याद हो और आप मेरे चैनल से पुराने जुड़े हो तो ज़रूर मुझे बताइएगा कि हमने किस लेवल पर ये मोल्टेक टेक्नोलॉजीज़ का डिस्कस किया था चार्ट। अभी आप देखेंगे तो एक सौ सात से पहुंच गया एक सौ अस्सी, एक सौ इक्यासी रुपये। क्या करें, अभी के अभी ले लें? नहीं, अभी के अभी नहीं लेना है। इसमें थोड़ा सा अगर आप अपने रडार पर रखिएगा, इसमें जो एक सौ साठ रुपये का ब्रेकआउट आया है, ये हाल फिलहाल का ही ब्रेकआउट है। तो अगर आप देखेंगे तो ये एक सौ साठ रुपये के ऊपर ब्रेकआउट आया है। यहाँ पर जितना नज़दीक मिले इसके उतना अच्छा है, और वहीं पर ही आपको पोजीशन बनाने के बारे में सोचनी, सोचना चाहिए, क्योंकि एक सौ साठ इकसठ रुपये का जो ये ब्रेकआउट है वो काफ़ी अच्छा ब्रेकआउट है। आप देखेंगे तो पहले ये ब्रेकआउट देता है, इसकी समझने की कोशिश कीजिए साइकोलॉजी। ये ब्रेकआउट आया, फिर ये साइडवेज गया कुछ टाइम तक, फिर एक ब्रेकआउट आया और ऊपर चला, फिर ये यहाँ पे कंसोलिडेट किया और लोअर लेवल टच किए, फिर एक ब्रेकआउट, फिर ये थोड़ा टाइम यहाँ पर ही कंसोलिडेट किया। तो हो सकता है यहाँ पर ब्रेकआउट आया है और ये थोड़ा सा नीचे इस वाले दायरे में घूमे और फिर एक और ब्रेकआउट दे। तो ये एक इसका डीएनए समझने की बात है इस पर्टिकुलर Stock का और इस पर्टिकुलर चार्ट का। तो अगर आपको पोजीशन मिलती है थोड़ा सा भी एक सौ साठ के जितने नज़दीक, वहाँ पर आप बिल्कुल सोच सकते हैं और अपने रडार पर लगा के रख सकते हैं इस पर्टिकुलर Stock को भी। इसमें भी मेरी कोई पर्सनल होल्डिंग नहीं है, हालांकि चौंसठ चौहत्तर का आरएसआई नंबर है, तो ये भी काफ़ी जो ओवर बॉट सिचुएशन में जाने के कगार पर है, इसीलिए बोल रहा हूँ थोड़ा सा रिट्रेस होगा, वहाँ पर पोजीशन बनाने के बारे में ज़रूर सोच सकते हैं आप। तो ये आज के चार स्टॉक्स हो जाते हैं। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आ रही हो, आपको कंटेंट अच्छा लग रहा हो, आप पैसा कमा पा रहे हो, ज़रूर मेरी वीडियो को लाइक कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं और अगर मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब ना किया हो तो चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए। तो now let's move to the fifth और the final stock of the day. ये जो फिफ्थ Stock है, अगर आप मेरे साथ मेरे Twitter हैंडल पर जुड़े हैं या फिर मेरे टेलीग्राम पर जुड़े हैं, तो मैंने कल ही इस पर्टिकुलर Stock को अपने Twitter पर भी सुझाया था और टेलीग्राम पर भी सुझाया था कि ये मुझे चार्ट बहुत ही अच्छा लग रहा है लार्सन एंड टूब्रो का। कंपनी फंडामेंटली आप सभी को पता है, तो कोई इंट्रोडक्शन की मोहताज नहीं है। इसमें एक ब्रेकआउट है 2217 के ऊपर, वहाँ पर आप पोजीशन बनाने के बारे में सोच सकते हैं और वहाँ पर एक स्टॉप लॉस ज़रूर लगा लीजिएगा और इसको आप लॉन्ग टर्म के नज़रिए से भी रख सकते हैं। तो ये आज के पांच स्टॉक्स हो जाते हैं। ज़रूर मुझे बताइएगा कैसे लगे और कहाँ पर आपकी पोजीशन है। इसी के साथ हम इस वीडियो को यहीं समेटते हैं। Will see you in the next video. Thank you so much for watching this video.